नागपुर शहर में आजकल जी ट्वेंटी को लेकर जोरों से तैयारियां शुरू है। वहीं जी ट्वेंटी के नाम पर हजारों पेड़ों पर लाखों की डाली गई है और कई जगह लाइटिंग के लिए तार डालकर बिजली भी चोरी की जा रही है, जिसका विरोध शहर कांग्रेस कमेटी अल्पसंख्यक विभाग के अध्यक्ष वसीम खान ने अनोखे अंदाज में किया है। नागपुर शहर में आजकल जी ट्वेंटी को लेकर तैयारियां जोरों पर शुरू है। वहीं जी ट्वेंटी के नाम पर हजारों पेड़ों पर लाखों कील डाली गई है और कई जगह लाइटिंग के लिए तार डालकर बिजली की चोरी भी की जा रही है। और इसी विषय पर मनपा कार्यालय में जमकर नारेबाजी कर कांग्रेसियों ने निषेध किया। साथ ही सदर थाने में निवेदन देकर मनपा अधिकारियों एवं ठेकेदारों पर एफआईआर दर्ज करने की मांग की। नागपुर शहर जिला कांग्रेस कमेटी अल्पसंख्यक विभाग के अध्यक्ष वसीम खान ने इस दौरान कहा कि नागपुर महानगर पालिका जी ट्वेंटी के नाम पर शहर में बिजली चोरी कर रही है और जीवित पेड़ों पर कीले ठोके जा रहे हैं, जो कि भारत देश में कानूनी जुर्म है। और आज कोई सामान्य व्यक्ति बिजली चोरी करता है उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाती है और उसे जेल में भेजा जाता है। कोई पेड़ों को नुकसान पहुंचाता है तो उस पर भी केस किया जाता है। अभी पूरे शहर में जी ट्वेंटी के नाम पर जो काम मनपा के अधिकारी कर रहे हैं, लगभग तीन हजार पेड़ों पर कई कीले ठोके गए हैं, जो कि पेड़ों को भारी नुकसान पहुंचा रही है। ट्री एक्ट के तहत उन पर भी कार्रवाई होनी चाहिए, ऐसी मांग आंदोलन के दौरान वसीम खान द्वारा की गई है।
जी ट्वेंटी के नाम पे जो तीन हजार वृक्षों पे नागपुर में एक लाख से अधिक खीले ठोके गए हैं, आज उसका हम विरोध कर रहे हैं। और लाइटिंग के नाम पर जो वृक्षों पे लाइटिंग लगाई है, कई जगह केबल डालकर बिजली चोरी हो रही है। यही बिजली चोरी कोई आम आदमी करता है तो उस पर एमएससीबी की रेट पड़ती है। एमएससीबी वालों से तड़ासी तू तड़ा हुई तो उसके ऊपर केस ठोक दिया जाता है तीन सौ तिरपन के तहत वो जेल में सड़ता है। और यहाँ पे मानापा के अधिकारी खुद स्वयं मिलकर कॉन्ट्रैक्टर वहाँ के खीले ठोक रहे हैं पेड़ों पे, जो कि ट्री एक्ट के हिसाब से वृक्ष पे तुम अधिक अगर से कीड़े ठोकते हैं या वृक्ष को कुछ भी तुम नुकसान पहुंचाते हैं तो आप पे कानूनी उल्लंघन है और ट्री एक्ट के तहत उस पर कार्रवाई होती है। तो हमारी यही मांग है कि मानापा के अधिकारियों पर, मानापा के ठेकेदारों पर और मानापा के आयुक्त श्री कृष्ण जो जिनके राधा कृष्ण जिनके साइन से ही ये पूरा ठेका पास हुआ है, उन पे भी एफआईआर दर्ज होनी चाहिए। आज हम वही मांगों को लेकर यहाँ बैठे हुए हैं और अगर से खीले नहीं निकाले गए तो हमने यहाँ खीले लाए हैं, खीले के पैकेट लाए हैं कि हम पे खीले गाड़ दो और हमने वैसी लाइटिंग लगा दिए गए, क्योंकि ट्री भी एक कुदरत का हिस्सा है, वृक्ष भी एक कुदरत का हिस्सा है। अगर से आप उनको नुकसान पहुँचा सकते हो जी ट्वेंटी के नाम पे तो हमारे को भी नुकसान पहुँचाओ, हम उसके लिए रेडी है।
वसीम खान द्वारा ये आंदोलन अनोखे अंदाज में किया गया। सर और हाथ पर लाइटिंग लगाकर कपड़ों में कील डालकर रोष जताया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.